Hello students, welcome to channel sabkuchknow। आज आप लोग पढ़ेंगे क्लास सेवन्थ Ncert math का प्रश्नावली 1.3 का 5 में क्वेश्चन ई से आगे। इससे पहले वाले पार्ट में आप लोगों ने क्वेश्चन 5 का पूरा 1.3 में क्वेश्चन 5 का आप लोगों ने डी क्वेश्चन तक पूरा कंप्लीट पढ़ाई किया था। तो अगर आप लोग चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि सभी लोग घर से आसानी से ऑनलाइन पढ़ाई कर सकें। देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 5 में दिया उचित गुणों का उपयोग करते हुए गुणनफल ज्ञात कीजिए। तो इसमें हमने क्वेश्चन डी तक बता दिया हुआ है पिछले पार्ट में, तो आप लोग क्वेश्चन ई से देखेंगे। इसमें क्या कहा है कि उचित गुणों का जो गुण हमने बताया हुआ है उन्हीं का उपयोग करना है और फिर गुणा कर देना है। तो देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर ई में दिया है 625 गुणा में माइनस पैंतीस, फिर प्लस में माइनस छः सौ पच्चीस गुणा में पैंसठ। हमने आप लोगों को बताया था जब बीच में प्लस और माइनस दे दे कहीं और दो संख्याएं मतलब कुल चार संख्याएं दिखें और संख्या एक संख्या समान हो दोनों तरफ, तो क्या करते हैं आप लोगों को हमने बताया था कि उसको कॉमन ले लेते हैं। मतलब दो मतलब एक ही संख्या अगर दोनों में दिखे, प्लस माइनस के दोनों साइड में दिखे, तो उसको क्या करते हैं, कॉमन ले लेते हैं। और इसको कौन सा रूल कहते हैं, देखिए यहाँ भी देखिए 625 है, यहाँ भी 625 है, माइनस प्लस में रहेगा तो उससे कोई दिक्कत नहीं है। आप लोग क्या करेंगे कि 625 को लिख लेंगे पहले और अब लिखते हैं इसके बाद ब्रैकेट में, ब्रैकेट मतलब कोष्ठक में, यहाँ पर कोष्ठक बनाएंगे। और देखिए 625 यहाँ से हमने लिख लिया तो बचा क्या, माइनस में 35, तो वही लिखेंगे यहाँ माइनस में 35। और यहाँ देखिए 625 यहाँ से भी हमने ले लिया है तो क्या बचा, यहाँ माइनस बचा हुआ है, प्लस माइनस का गुणा कर लेंगे तो हो जाएगा माइनस। और 625 यहाँ से भी हमने ले लिया तो यहाँ क्या बचा है, पैंसठ बचा है। तो देखिए हमने क्या किया, 625 दोनों जगह था, हमने बाहर लिया, बचा क्या माइनस में 35, और यहाँ क्या बचा, देखिए प्लस माइनस दो चिन्ह एक पास है, दोनों का गुणा कर दिए तो माइनस में पैंसठ बचा। और इस रूल को कहते क्या है, यहाँ पर रूल को जरूर लिखते हैं आप लोग, यही गुण का उपयोग करना है। तो लिखेंगे वितरकता, इसी को वितरकता कहते हैं। मतलब देखिए दोनों में समान संख्या, उसको हमने बाहर कर लिया। आप देखिए इसको सॉल्व करना कितना इजी हो जाएगा। ये 625 लिखेंगे, आप लोग जानते हैं ब्रैकेट में दोनों संख्याएं माइनस में हैं, जब दो संख्याएं माइनस में हो तो माइनस लगा के जोड़ देते हैं। तो देखिए पैंतीस और पैंसठ दोनों को जोड़ेंगे तो हो जाएगा सौ। और हमने आप लोगों को बताया था ब्रैकेट के बाहर अगर कोई चिन्ह न हो और उसके बाद संख्या हो तो यहाँ पर गुणा का चिन्ह समझते हैं, यहाँ दोनों के बीच गुणा है तो गुणा कर लेंगे, प्लस और माइनस का गुणा माइनस में हो जाएगा 625 का जब एक में गुणा करेंगे तो 625 ही रहेगा और दो जीरो है तो लास्ट में दो जीरो लिख लेंगे, ये आंसर हो जाएगा। देखिए कितना इजी हो गया सॉल्व करना। अब देखिए हम लोग यहाँ पर देखते हैं क्वेश्चन नंबर एफ को। यहाँ देखिए दिया है सात गुणा में पचास माइनस दो। देखिए यहाँ दिया सात गुणा में पचास माइनस दो, तो यहाँ भी वितरकता ही लगा सकते हैं, हमने बताया था। देखिए ये ऐसे दिया है यहाँ क्वेश्चन में, देखिए इस टाइप का है। देखिए ब्रैकेट के बाहर एक संख्या है और दो संख्या ब्रैकेट के अंदर चिन्ह के साथ दिए हुए हैं, तो यहाँ उल्टा कर देना है। यहाँ देखिए तीन संख्या में है तो चार संख्या में कर देना है, और यहाँ चार था तो हमने तीन में किया। देखिए क्या करते हैं, जब भी कोई संख्या बाहर और ब्रैकेट में प्लस माइनस के साथ दो संख्याएं दी गई हों तो इस बाहर वाले का बारी बारी से दोनों में गुणा करते हैं, ये भी वितरकता ही है। तो सात का पहले देखिए गुणा करेंगे किसमें, पहले सात का गुणा करेंगे पचास में, और फिर देखिए चिन्ह का भी देखिए गुणा होता है, प्लस प्लस का गुणा हुआ तो ये प्लस में ही है, कोई दिक्कत नहीं है। इस प्लस और माइनस का गुणा करेंगे तो माइनस में, मतलब प्लस सात और माइनस दो का एक बार सात का पचास में हमने किया, एक बार सात का माइनस दो में करेंगे तो प्लस माइनस का गुणा माइनस सात का दो में करेंगे, ऐसे लिख लेते हैं। देखिए तीन संख्या से चार संख्या हो गया। यहाँ भी रूल कौन सा लिखेंगे, इसके भी साइड में लिख लेंगे वितरकता। अब देखिए इसको सॉल्व करते हैं। सात का पचास में गुणा हमने बताया था, जब किसी संख्या के लास्ट में जीरो हो, संख्या का संख्या हम गुणा करते हैं, जीरो उतार देते हैं लास्ट में। सात का पाँच में गुणा करेंगे तो पैंतीस और लास्ट में जीरो है तो जीरो लिखेंगे। यहाँ माइनस सात का दो में गुणा करेंगे चौदह होगा, चौदह लिखेंगे। अब देखिए एक संख्या प्लस में एक माइनस में हो तो आप लोग जानते हैं घटाते हैं, चिन्ह बड़े वाले का लगाते हैं घटाने में, तो ये बड़ा है तो प्लस ही में होगा चिन्ह। जीरो में चार नहीं घटेगा, यहाँ हासिल लगा दस में से चार जाएगा तो छः, यहाँ चार बचा, चार में से एक जाएगा तो तीन और यहाँ तीन, मतलब तीन सौ छत्तीस हमारा आंसर हो जाएगा। अब हम लोग क्वेश्चन जी को देखेंगे, इसको आप लोग जल्दी से नोट करेंगे। देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर जी दिया है माइनस सत्रह गुणा में माइनस उनतीस और एच दिया है माइनस संतावन गुणा माइनस उन्नीस प्लस में संतावन। तो देखिए इसको कैसे सॉल्व कर, देखिए यहाँ पर माइनस सत्रह गुणा माइनस उनतीस दिया है, तो आप लोग जानते हैं कि यहाँ पर संवृत वाला रूल तो लगाना नहीं है, किसी में नहीं लगाएंगे, क्योंकि संवृत होता है पूर्णांक में पूर्णांक का गुणा करेंगे तो पूर्णांक होगा, ये बताना तो वो तो कहीं लगेगा नहीं। साहचर्य में आप लोग जानते हैं तीन संख्याएं दी होती हैं, दो का एक में एक अलग और फिर दो का एक में एक अलग, तो वो भी जल्दी लगता नहीं है इसमें कहीं। तो दो ही आप लोगों के सामने है, एक वितरकता है और एक क्रम विनिमय। क्रम विनिमय मतलब इसको इधर करना इसको इधर करना, तो बात वही है, उसको भी नहीं लगा सकते हैं, यानी कि समझ जाएंगे वितरकता ही यहाँ भी लगाना है। तो वितरकता लगाना है तो देखिए हम लोग संख्याओं को अभी दो ही संख्याएं हैं, यहाँ वितरकता लगा नहीं सकते हैं, तो हम लोग इसको वितरकता करने के लिए संख्या को बना सकते हैं वितरकता के लिए। देखिए कैसे, यहाँ पर माइनस सत्रह दिया हुआ है, ब्रैकेट हटा दे रहे हैं, जब एक ही चिन्ह है गुणा में है तो कोई दिक्कत नहीं है। तो माइनस सत्रह गुणा में इस माइनस उनतीस को हम लोग बदल सकते हैं, उनतीस को आप लोग जानते हैं लिख सकते हैं ऐसे, माइनस उनतीस है तो इसको लिख सकते हैं माइनस बीस माइनस नौ, समझ सकते हैं इतना आप लोग। देखिए उनतीस क्या होता है, बीस और नौ उनतीस होता है, तो आप लोग जानते हैं माइनस उनतीस अगर प्लस उनतीस रहता तो बीस और प्लस नौ करते हैं, माइनस है तो दोनों को हमने माइनस कर लिया, बीस और नौ उनतीस होता है। देखिए दो संख्याएं माइनस में हो तो क्या करते हैं, माइनस लगा के जोड़ते हैं, मतलब माइनस उनतीस को ही हमने लिख लिया माइनस बीस और माइनस नौ, दोनों को जोड़ेंगे तो माइनस उनतीस ही होगा। जैसे मान लीजिए अगर दस लिखा हो तो चाहे हम लोग दस लिखें चाहे छः प्लस चार लिखें, बात तो एक ही हुआ। तो इसी तरह से हमने कर लिया उनतीस को बीस और नौ में तोड़ लिया है दो भागों में। आप लोग अपने हिसाब से उसको तोड़ भी सकते हैं, कोई जरूरी नहीं है कि बीस प्लस नौ में ही तोड़ें, आप लोग दस प्लस उन्नीस में भी तोड़ सकते हैं, तब भी उनतीस होगा, मतलब माइनस दस माइनस उन्नीस तब भी उनतीस होगा। तो जो इजी हो, मतलब जिसके लास्ट में जीरो आ जाए उसमें तोड़ लेते हैं संख्याओं को। इसको भी तोड़ सकते थे, इसको भी तोड़ सकते थे, इसमें गुणा करना पड़ेगा, बात वही है, चाहे इसको चाहे इसको। अब देखिए यहाँ पर रूल कौन सा लग जाएगा, वितरकता, यहाँ लिख लेंगे वितरकता। देखिए हम लोग इसको सॉल्व करते हैं। अब क्या करेंगे, माइनस सत्रह का एक बार इसमें गुणा और इसी का एक बार इसमें गुणा। तो देखिए पहले लिखते हैं माइनस सत्रह का गुणा करना है किसमें, माइनस बीस में, और फिर देखिए माइनस सत्रह का गुणा करना है किसमें, माइनस नौ में। यहाँ दोनों का गुणा जब होगा तो माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, और अब ऐसे लिख लेंगे सत्रह का गुणा करना है किसमें, नौ में। ये आप लोग ध्यान देंगे, चिन्हों का गुणा हो जाता है माइनस सत्रह गुणा में माइनस बीस और फिर माइनस सत्रह गुणा में माइनस नौ। यहाँ ऐसे भी लिख सकते थे, अगर चिन्ह का यहाँ गुणा नहीं करना चाहेंगे तो ऐसे लिख लेंगे माइनस सत्रह गुणा में माइनस नौ। तो ऐसे आप लोगों को इजी होगा। माइनस सत्रह गुणा में माइनस बीस, फिर माइनस सत्रह गुणा में माइनस नौ। बाहर वाले का बारी बारी से दोनों अंदर वाले में गुणा करते हैं, ये याद रखेंगे। अब देखिए इसका इसमें गुणा करना इजी है, माइनस माइनस का गुणा कीजिए प्लस हो गया, और सत्रह का बीस में तो सत्रह का दो में गुणा करेंगे तो चौंतीस, लास्ट में जीरो है तो जीरो लिख दिए। यहाँ देखिए माइनस माइनस का गुणा प्लस हो गया, सत्रह में नौ का गुणा करना है तो इधर से गुणा करते हैं, देखिए नौ का सात में करेंगे तो तिरसठ को तीन हासिल आएगा छः, नौ का एक में नौ और छः पंद्रह, तो इतना हो गया। अब देखिए दोनों संख्याएं प्लस में है तो आप लोग जानते हैं प्लस वाले संख्याओं को जोड़ा जाता है प्लस में ही, तो तीन और जीरो को जोड़ेंगे तो तीन, पाँच और चार को जोड़ेंगे नौ, एक और तीन को जोड़ेंगे तो चार, चार सौ तिरानवे ये आंसर हो जाएगा। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर एच को देखते हैं, जो कि इस फाइव नंबर क्वेश्चन का लास्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर एच। अब देखिए आप लोग यहाँ पर दिया माइनस संतावन गुणे माइनस में उन्नीस और प्लस में संतावन। आप लोग देख सकते हैं हमने बताया था कि जब संख्याएं दो जगह या दो से ज़्यादा जगह पर हों, और देखिए दोनों में समान संख्या दिया हो, देखिए यहाँ समान संख्या दिख रहा है आप लोगों को, संतावन यहाँ भी है, संतावन यहाँ भी है, देख सकते हैं आप लोग। तो हम लोग क्या करेंगे, दोनों जगह से संतावन को कॉमन ले लेंगे। संतावन संतावन यहाँ है तो देखिए कॉमन कैसे लेते हैं, संतावन को ऐसे लिख लेते हैं और ब्रैकेट तुरंत बनाते हैं और जो बचा हुआ संख्या होता है उसको यहाँ लिखते हैं। यही हमने आप लोगों से बताया। तो संतावन को जब हमने लिखा यहाँ तो यहाँ क्या बचा, माइनस माइनस, देखिए दो माइनस है तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, मतलब यहाँ पर बच गया क्या, उन्नीस, और यहाँ क्या बचा, संतावन को हमने यहाँ से भी ले लिया तो एक बचा, कुछ नहीं है तो क्या बचा, संतावन में किसी भी संख्या में एक का गुणा हुआ रहता तो संतावन को हमने ले लिया तो प्लस यहाँ बचा एक। रूल कौन सा यहाँ पर लगा देंगे अब, अब हो जाएगा वितरकता यहाँ भी देखिए। अब यहाँ क्या करना है, इसका बारी बारी इस दोनों में गुणा नहीं करना है, देखिए काफी इजी हो जाएगा, इस दोनों को जोड़ लेंगे तो, तो संतावन ऐसे लिखेंगे और यहाँ देखिए उन्नीस और एक को जोड़ेंगे तो हो जाएगा बीस। अब देखिए गुणा करना कितना इजी हो गया है, लास्ट में जीरो आ गया है। हम लोग क्या करेंगे, दो का दोनों में गुणा करेंगे, लास्ट में जीरो लिख लेंगे। दो का देखिए सात में गुणा करेंगे तो चौदह को चार हासिल एक, और दो का पाँच में होगा तो दस और एक हासिल ग्यारह, और लास्ट में जीरो है तो जीरो लिख लेंगे, हो गया आंसर। देखिए तो इस तरह से सॉल्व करना है क्वेश्चन को। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर सिक्स को देखते हैं।
देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सिक्स दिया है, किसी हिमीकरण, हिमीकरण मतलब बर्फ बनने की प्रक्रिया, हिमीकरण प्रक्रिया मतलब बर्फ बनने की प्रक्रिया में कमरे के तापमान को 40 डिग्री सेंटीग्रेड से 5 डिग्री सेंटीग्रेड प्रति घंटे की दर से कम करने की आवश्यकता है। इस प्रक्रिया के शुरू होने के 10 घंटे बाद कमरे का तापमान क्या होगा। देखिए इसको समझते हैं, जैसे कह रहा है कि कोई तापमान कितना है, 40 डिग्री सेंटीग्रेड है, कोई तापमान कह रहा है कितना है कमरे का, 40 डिग्री सेंटीग्रेड पर मान लीजिए इस टाइम है, और कह रहा है कि 5 डिग्री प्रति घंटे की दर से कम करने की आवश्यकता है। इसको कितना कम करना है, एक घंटे में कितना, प्रति घंटे का मतलब होता है एक घंटा, एक घंटे में 5 डिग्री सेंटीग्रेड कम करना है। ध्यान दीजिएगा, कहा क्या है कि कोई तापमान 40 डिग्री सेंटीग्रेड इस टाइम है और एक घंटा में कितना कम होगा, 5 डिग्री सेंटीग्रेड कम होगा एक घंटे में। और देखिए आगे क्या कहा, इस प्रक्रिया के शुरू होने के 10 घंटे बाद कमरे का तापमान क्या होगा। अब देखिए कह रहा है 40 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान है और एक घंटे में कितना कम हो रहा है, 5 डिग्री। तो फिर कह रहा है क्या, ध्यान दीजिएगा कि 10 घंटे बाद, 10 घंटे, 10 घंटे बाद तापमान क्या होगा ये बताना है आप लोगों को। देखिए 40 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान अभी है और एक घंटा में कितना कम हो रहा है, 5 डिग्री सेंटीग्रेड, तो 10 घंटे बाद कितना होगा ये बताना है तापमान। तो देखिए यहाँ देख लेते हैं, पहले ऐसे समझते हैं, 40 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान है और एक घंटे में कम हुआ 5, तो 10 घंटे में कितना कम होगा। कम के लिए क्या करते हैं, कम के लिए लगाते हैं माइनस, कम होने का मतलब क्या हुआ, माइनस। तो एक घंटे में हो रहा है 5 डिग्री सेंटीग्रेड, तो 10 घंटे में कितना कम होगा, 10 में क्या करेंगे, 5 से गुणा। इतना आप लोग समझ रहे होंगे। देखिए 40 डिग्री सेंटीग्रेड में से घटाना है, कम करना है, कितना, एक घंटे में हो रहा था पाँच पर मतलब पाँच डिग्री, तो 10 घंटे में दस पचे पचास, मतलब 50 डिग्री सेंटीग्रेड कम हो रहा है, तो कम के लिए माइनस करते हैं। और ऐसे आप लोग हल करना जान चुके हैं। क्या करते हैं, इसको कैसे सॉल्व करते हैं, ये सी सी अभी यहाँ से हटा देते हैं आप लोगों को समझने के लिए। देखिए तो ये हो जाएगा, कौन सा रूल लगाएंगे यहाँ पर, या तो ऐसे सॉल्व कर लेते हैं, देखिए 40 माइनस दस का पाँच में गुणा करेंगे तो 50 डिग्री सेंटीग्रेड में है ये, और सॉल्व करेंगे एक संख्या प्लस में एक संख्या माइनस में हो तो क्या करते हैं, घटाते हैं। तो 50 में से 40 को घटाएंगे तो माइनस में चिन्ह बड़े वाले का लगाते हैं 10, मतलब माइनस दस डिग्री सेंटीग्रेड। तो जो हमारा तापमान होगा अब कितना हो जाएगा, 10 घंटे के बाद माइनस में 10 डिग्री सेंटीग्रेड, ये आंसर होगा। तो इसको लिखना कैसे है इसको देखते हैं, ये हमने आप लोगों को समझने के लिए बताया। लिखेंगे इस समय, इस समय कमरे का तापमान बराबर, इस समय कमरे का तापमान कितना है, 40 डिग्री सेंटीग्रेड, और प्रति घंटे की दर से कम हो रहा है कितना, 5 डिग्री सेंटीग्रेड। एक घंटे में, एक घंटे में कम हुआ तापमान, एक घंटे में कितना कम हो रहा है तापमान, यहाँ आप लोग देख सकते हैं 5 डिग्री सेंटीग्रेड। एक घंटे में कम हो रहा है कितना तापमान, 5 डिग्री सेंटीग्रेड। तो हम लोगों को निकालना क्या है, 10 घंटे में, 10 घंटे में देखना है कितना कम होगा। हम लोग पहले लिखते हैं, लिखेंगे इसलिए 10 घंटे में, 10 घंटे में कम हुआ तापमान, 10 घंटे में कम हुआ तापमान कितना हो जाएगा, 10 का देखिए एक घंटे में जब 5 डिग्री सेंटीग्रेड कम हो रहा है तो 10 घंटे में 10 में हम लोग 5 डिग्री सेंटीग्रेड का गुणा कर लेंगे तो हो जाएगा 50 डिग्री सेंटीग्रेड। अब देखिए इस समय कमरे का तापमान 40 डिग्री सेंटीग्रेड और 10 घंटे में कितना तापमान कम होगा, 50 डिग्री सेंटीग्रेड। तो पूछा क्या है, इस प्रक्रिया के शुरू होने के 10 घंटे बाद कमरे का तापमान, तो हम लोग वही लिखते हैं, अतः 10 घंटे बाद, 10 घंटे बाद कमरे का तापमान बराबर 10 घंटे बाद कमरे का तापमान क्या होगा? पहले था देखिए 40 डिग्री सेंटीग्रेड और कम करना है, कम करने के लिए माइनस लगाएंगे, कितना कम करना है? 50 डिग्री सेंटीग्रेड। सॉल्व कर लेते हैं। देखिए 50 में 40 घटाएंगे, ये चिन्ह बड़े वाले का लगाते हैं तो माइनस में हो जाएगा 10 डिग्री सेंटीग्रेड, ये आंसर हो जाएगा। तो इस तरह से आप लोगों को सॉल्व करना है। देखिए पहले तापमान इतना दे दिया, एक घंटे में कम हो रहा है इतना, तो हम लोग निकालेंगे 10 घंटे में कम होगा इतना, और कहा है 10 घंटे बाद कमरे का तापमान, तो पहले 40 था और कम हो रहा है कितना 10 घंटे में 50, तो 40 में से हम लोग कम कर लेंगे 50 को, आ जाएगा माइनस दस डिग्री सेंटीग्रेड। तो ये आंसर होगा। हम लोग क्वेश्चन नंबर सेवन को देखते हैं।